तारीफ़ किसे अच्छी नहीं लगती? और जब भी आप कभी ढाबे या रेस्टोरेंट में खाना खाते हो तो एक बार सोचते ज़रूर होंगे ना कि आखिर ये लोग बनाते कैसे हैं। जी हाँ, ये मटर मेथी मलाई जो कि रेड ग्रेवी में मैंने बनाई है, बिल्कुल ढाबे में जिस तरीके से इसे बनाया जाता है, जो इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल होते हैं, उस तरीके से मैंने इसे बनाया है। आप घर में अगर ट्राई करके देखोगे तभी इसका स्वाद कंपेयर कर पाओगे ढाबे से। तो चलिए, इसके लिए लोहे के पैन में दो बड़े चम्मच ऑयल, साथ में एक बड़ा चम्मच घी का, जो कि देसी घी मैंने लिया है, इसे डालेंगे। इससे स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और यह है शाह जीरा, जो कि डेढ़ चम्मच मैंने डाला है। चॉप जिंजर एक चम्मच, बड़ा चम्मच मैंने इसमें डाली है। साथ में कसूरी मेथी का एक बड़ा चम्मच। सारी चीज़ें ये डालकर हम थोड़ी सी देर इसे भूनेंगे, जिससे कि ऑयल में अच्छा फ्रेगरेंस आ जाए। उसके बाद जावित्री का पाउडर आधा चम्मच डाला है। ये मैंने दालचीनी का पाउडर एक चम्मच और साथ में मैंने इसमें डाला है ये बड़ी इलायची का आधा चम्मच पाउडर और साथ में जाएगी थोड़ी सी बिल्कुल काली मिर्ची वन फोर टीस्पून। ये सब चीज़ें डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा नटमेग जायफल आधा चम्मच के आसपास इसमें घिस लेंगे। होटल वाले, रेस्टोरेंट वाले टाइम बचाने के लिए मसालों को कई बार पीस के भी रख लेते हैं तो आसानी रहती है। और साथ में जाएगा ये कुक टमाटो का पेस्ट, जो मेरी रेसिपी चैनल पे आपने ऑलरेडी देखी होगी और जिन्होंने नहीं देखी वो देख सकते हैं। ये करीब एक कप के आसपास मैंने डाला है और ये फ्रिज में 15 से 20 दिन ख़राब नहीं होता। इसे आप इस तरह से बना के रख सकते हैं। और ये जो बबल्स आप देख रहे हैं ऑयल में, ये इसलिए है कोल्ड प्रेस ऑयल के अंदर मॉइस्चर होता है, जिसकी वजह से मॉइस्चर जब एवेपोरेट हो रहा होता है तो ये बबल्स आते हैं। साथ में मैंने इसमें डाल दिया है ये फ्रेश मेथी एक कप और एक कप मटर, जो कि मैंने उबाल लिए थे नमक और चीनी के पानी में। उबाल लिए अच्छे से उबला हुआ मटर और एक कप मेथी ताज़ा बारीक कटी हुई हम पाँच मिनट तक तेज़ आंच पर पकाएंगे। ये देखिए अच्छे से आप इसे पका लीजिए, पाँच से छः से सात मिनट भी लग सकते हैं, पर गैस का फ्लेम तेज़ रखा है पूरी कुकिंग के टाइम। साथ में हरी मिर्ची बहुत कम तीखी वाली और साथ में जाएगा ये मावा वन फोर्थ कप। मावा वन फोर्थ कप के आसपास मैंने इसमें ग्रेट किया है। आप चाहें तो घर में भी बना सकते हो। मेरी काफ़ी सारी रेसिपीज़ में मैंने मावा बनाना बताया है, घर पे इंस्टेंट मावा कैसे बना सकते हैं और फ्रिज में रख सकते हैं स्टोर करके पूरे एक साल के लिए। चाहे तो फ्रीज़र में आप इसे रख सकते हैं। और ये देखिए अब मैं इसके अंदर ये पनीर डाल दूँगी, करीब 70 ग्राम 70-80 ग्राम के आसपास पनीर को बारीक ग्रेट करके एकदम इसमें हम डाल देंगे। सब्ज़ी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। आप बिल्कुल सेम प्रोसीजर से आप इस सब्ज़ी को बनाएँगे, कोई भी स्टेप मिस मत करिए। ये काजू का पाउडर है, एक बड़ा चम्मच जो कि मैंने इसमें डाल दिया है। ये फ्रेश अमूल वाली क्रीम है, दो बड़े चम्मच। अच्छे से सबको मिक्स कर लेंगे, तीन से चार मिनट, पाँच मिनट इसे पकाएँगे। रेसिपी एंड तक देखिएगा क्योंकि एंड तक बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स अभी इसमें जाने बाकी हैं, तब जाके सब्ज़ी अच्छी बनती है। एकदम तेज़ गर्म पानी वन फोर्थ कप डाल के थोड़ा थोड़ा हम इसे चलाएँगे। पानी एक साथ बिल्कुल ना डालें, नहीं तो सब्ज़ी बहुत वाटरी हो जाती है और जिस तरीके से मसाले बैलेंस होने चाहिए वो नहीं हो पाते। बहुत थोड़े थोड़े से करके आपको पानी डालना है। कश्मीरी लाल मिर्ची एक बड़ा चम्मच, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। पिंच ऑफ हल्दी, बहुत चुटकी भर हल्दी ही डालनी है, ज़्यादा नहीं। और एक आधी चम्मच के आसपास धनिया पाउडर। साथ में ये रोस्टेड जीरा पाउडर आधी चम्मच मैंने डाला है और ये चाट मसाला वन फोर टीस्पून, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर बैलेंस हो जाता है। और साथ में छोले मसाला वन टीस्पून। इन सारे मसालों को डाल के भी हम अच्छे से भून लेंगे। गर्म पानी हमने डाला था पहले, जिससे कि मसाले और गर्म पानी अच्छे से मिक्स हो जाए और मसाले फूल जाएँगे गर्म पानी में और अच्छे से ग्रेवी में फ्लेवर आएगा मसालों का। साथ में जाएगा नमक। ये समुद्री नमक होता है, इससे इसका जो खारापन होता है वो थोड़ा डिफरेंट होता है, इससे सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये अच्छे से हमने मिक्स कर लिया और सब्ज़ी में मिला लेना है। ट्राई करके देखिए कभी आप ये वाला नमक। और साथ में ये गर्म पानी वन फोर्थ कप हम थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। ये देखिए पाँच मिनट के लिए तेज़ आंच पे मैंने इसको पकाया है। बहुत ही पेशेंस के साथ सब्ज़ी बनाई जाती है। ये है कसूरी मेथी एक बड़ा चम्मच, फिर से हमने इसे डाल दिया है सेकंड टाइम। बहुत पेशेंस से आराम से बनाइए। और ये है रेजिन्स जो कि मैंने 10 से 12 डाल दी है, अंदाजे से आप डाल सकते हैं। किशमिश साथ में जाएँगे ये फ्रेश कोरिएंडर धनिया जो कि मैंने करीब एक मुट्ठी या आधी मुट्ठी के आसपास डाल दिया है। कम ज़्यादा हो जाए, कम नहीं होना चाहिए, अगर ज़्यादा हो भी जाए तो टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। ये देखिए साथ में पाव भाजी मसाला हाफ टी स्पून मैंने इसमें डाल दिया है। इससे भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। इस टाइम पे आपको इसको ऐड करना है। धीरे धीरे हम मसाले ऐड करेंगे और साथ में जाएगा सांभर मसाला आधी चम्मच।
ये सब्ज़ी बनाते वक्त मैं एज़ पर द रिक्वायरमेंट मसाले डाल रही थी, नहीं तो आप बोलोगे आपने एक साथ तो डाले नहीं। मैं साथ में चेक कर रही थी कि कौन सा कब मसाला रिक्वायर्ड है और ये मैंने डाला है गरम पानी वन फोर्थ कप थोड़ा थोड़ा करके हम इसे डालेंगे, जिससे कि जो हमने मसाले डाले हैं वो सब्ज़ी में अच्छे से इंकॉर्पोरेट हो जाए, अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके डालना है और इस तरीके से तेज़ आंच पे आप इसे चलाते जाएं कंटिन्यूसली, नहीं तो तेज़ आंच पे सब्ज़ी स्टिक भी हो सकती है पैन में। ये देखिए, और लोहे का पैन पे अगर आप बनाओगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। साथ में किशमिश डाली थी और काजू भी डाल रही हूँ। ये देखिए दस के आसपास काजू हैं, तोड़ के डाल देंगे। सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा रॉयल टेक्सचर आता है और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। तो आप इसी तरीके से सब्ज़ी बनाइए। आगे बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स अभी डलने बाकी हैं। साथ में जाएगी एक बड़ा चम्मच चीनी का। जो लोग मीठा प्रेफर नहीं करते हैं वो स्किप कर सकते हैं, बट मैं 99.9% यही रिकमेंड करूँगी कि चीनी के बिना सब्ज़ी अधूरी है। और साथ में हॉट एंड स्वीट मैगी वाला टमाटो केचप, नॉर्मल वाला नहीं, मैगी का ही hot and sweet tomato ketchup, क्योंकि जो इसका फ्लेवर आता है वो किसी और केचप का नहीं आता। यही आप ऐड करिए अपनी सब्ज़ी के अंदर। साथ में जाएगा गर्म पानी। फिर से हमें मसालों को बैलेंस करना है। थोड़ा सा देर चलाएंगे इसको धीरे धीरे तेज़ आंच पे। मैगी का ही लेना है hot and sweet tomato ketchup. ये देखिए सब्ज़ी काफ़ी हद तक बनके तैयार है। सब्ज़ी ने अपना ऑयल भी छोड़ दिया है। हम इतना इसमें मावा, क्रीम सब चीज़ें डालते हैं तो उनका ऑयल एक्सक्रीट हो जाता है। ये देखिए सब्ज़ी इस तरीके से बनके रेडी है। कुल 20 मिनट कुछ लगते हैं सब्ज़ी को बनने के लिए। और इस तरह से आप सब्ज़ी ज़रूर बनाएं। और मेरे चैनल पे अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन बेल आइकन ज़रूर क्लिक कर दें।